इन्द्रवज्रा छन्द एक वार्णिक छंद है जिसके प्रत्येक चरण में ग्यारह ग्यारह अक्षर होते हैं। स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौगः, स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौगः, अर्थो हि कन्या परकीय एव। नमो नमः मित्राणि, कथं सन्ति सर्वे? अहमस्मि देवाशीषः। तो छंद प्रकरण के क्रम में आज हम जिस छंद के बारे में जानेंगे वह इन्द्रवज्रा छंद। जैसे कि इन्द्रवज्रा छन्द का लक्षण क्या है, उसका उदाहरण क्या है और इन्द्रवज्रा छन्द को गाते कैसे हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद कहना चाहता हूं, क्योंकि हमने हमारे चैनल पे एक हज़ार लोगों का सब्सक्राइबर अर्थात एक हज़ार जनों का फैमिली कंप्लीट कर चुके हैं, जो कि आप लोगों के सहयोग के बिना असंपूर्ण था, एक प्रकार से मानो कि असंभव ही था। इसलिए आप सभी लोगों को मेरी तरफ से तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलो अब आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको इसके पहले वीडियो में अनुष्टुप छंद के बारे में विस्तार से बताया था और जिसमें हमने यह जाना था कि जो अनुष्टुप छंद है वह संस्कृत साहित्य में प्रयोग होने वाला सर्वाधिक छंद है और उस अनुष्टुप छंद के बाद संस्कृत साहित्य में जो छंद सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया वह इन्द्रवज्रा। तो इन्द्रवज्रा छंद एक वार्णिक छंद है जिसके प्रत्येक चरण में ग्यारह ग्यारह अक्षर होते हैं। इस प्रकार चारों चरणों में कुल मिलाकर चौवालीस वर्ण होते हैं। तो आइए अब हम इन्द्रवज्रा छन्द के लक्षण के बारे में जानते हैं। तो वृत्त रत्नाकर में इन्द्रवज्रा छन्द के लक्षण पर प्रकाश करते हुए कहा गया है कि स्याद इन्द्रवज्रा यदि तो जगौ गहा। अब ये जो लक्षण है, इस लक्षण को इन्द्रवज्रा छन्द के अनुसार ही हम गाते हैं। तो कैसे होगा? स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौ गहा, स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौ गहा, स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौ गहा, स्यादिन्द्रवज्रा यदि तौ जगौ गहा। अर्थात स्याद अर्थात हो, इन्द्रवज्रा अर्थात इन्द्रवज्रा छंद वहाँ हो जहाँ तौ, तौ अर्थात तह च और तह च इक्वल टू तौ, और ये त इक्वल टू तगण।
तगण। उसी प्रकार जगौ अर्थात एक जगण और एक गुरु अक्षर और एक गह, अर्थात अंतिम में एक और गुरु अक्षर। अर्थात जिस छंद के, जिस छंद का प्रारंभ दो तगण, एक जगण और दो गुरु अक्षरों से खत्म होता है, शेष होता है, वहाँ इन्द्रवज्रा छंद होता है। अर्थात इन्द्रवज्रा छंद वहाँ होता है जहाँ दो तगण, एक जगण और दो गुरु अक्षर होते हैं, वहाँ इन्द्रवज्रा छंद होता है। तो अब ये तगण और जगण क्या होता है? तो हमारे संस्कृत छंद शास्त्र में आठ गण होते हैं। इन आठ गणों का स्वरूप क्या है, इन आठ गणों को कैसे याद करें, इससे संबंधित मेरे पास एक बहुत अच्छा ट्रिक्स है। अगर वो ट्रिक्स आप एक बार याद कर ले तो आपको जीवन भर किसी भी किताब को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उस ट्रिक के माध्यम से ही आपको ये स्वतः ही स्मरण आ जाएगा कि किस गण में किस किस प्रकार के वर्ण होते हैं। तो आइए अब उस ट्रिक्स के बारे में जानते हैं। तो वह ट्रिक्स है यमाता राजभान सलगा। ऐसे तो मैंने इस ट्रिक्स को अथवा इस सूत्र को विस्तार से इस वीडियो में बताया है। अगर आपको फुल डिटेल्स के साथ इन आठों गणों के बारे में जानना है तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखना, फुल्ली रिकमेंड है। फिलहाल तो मैं इस ट्रिक्स को अभी संक्षेप में बता देता हूँ। तो इस ट्रिक्स को कैसे याद करें, तो देखिए बॉलीवुड में एक बहुत सुंदर गाना है जिसके राग के माध्यम से इस सूत्र को अत्यंत सहजतापूर्वक स्मरण किया जा सकता है। तो इसको कैसे याद करें, तो वह है यमाता राजभान सलगा, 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 यमाता राजभान सलगा। इस प्रकार इसको हम याद कर सकते हैं। तो देखते हैं अब इस सूत्र से आठों गणों को कैसे याद करें। जैसे देखिए यमाता राजभान सलगा, तो देखिए यह है, ये है लघु वर्ण, माँ है गुरु वर्ण। अगर आपको लघु वर्ण और गुरु वर्ण के बारे में जानना है तो इस वीडियो को भी एक बार ज़रूर देखना जो मैं पहले बता चुका हूँ। देखिए उसके बाद ता है, ये भी गुरु वर्ण, ठीक है। उसके बाद रा, ये भी गुरु वर्ण, ये लघु गुरु लघु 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 गुरु, ठीक है। अब यह से क्या होता है, यगण, म से मगण, ठीक है, ता से तगण, र से रगण, इस प्रकार ज से जगण, भ से भगण, न से नगण, स से सगण, ल से लघु और ग से गुरु। अब यगण में किस प्रकार के वर्ण हैं तो इस इसमें देखिए य को लीजिए और उसके बाद सामने जो दो वर्ण है इन दो को लीजिए, तो क्या होगा? य माता, य माता। अब इसको संकेत कीजिए, लघु गुरु गुरु। तो यगण में किस प्रकार के वर्ण होगा? पहला लघु वर्ण होगा और जो अंतिम दो वर्ण होंगे वो गुरु होंगे, लाइक य माता। उसके बाद मगण में कैसे होंगे? मगण में मा ता रा, यगण में होगा मा तारा, अर्थात सभी जो वर्ण है वो गुरु वर्ण आएंगे, मा तारा। उसके बाद ता रा ज, तारा ज में क्या है? गुरु गुरु और लघु। उस उसी प्रकार ये क्या है? रा ज भा, ठीक है, ये क्या होगा? गुरु लघु गुरु, अर्थात मध्य लघु। तो इस प्रकार इस सूत्र से यमाता राजभान सलगा से हम आठों गणों को याद कर सकते हैं। और जो अंतिम है वो थोड़ा अलग है, ल से लघु और ग से गुरु, गुरु वर्णों को एस से और इसको ऐसे हम चिन्हित करते हैं। तो आइए अब यमाता राजभान सलगा से के माध्यम से अगर ये याद हो आठों गण, तो तगण में किस प्रकार के वर्ण आएंगे? ताराज, तगण में ताराज, इस प्रकार के दो वर्ण आएंगे। उसके बाद फिर से तगन, जगन में ज ज भान, जगन, जगन में ज भा न, ठीक है। जभान में क्या होगा? लघु गुरु लघु, अर्थात मध्य गुरु। इस और अंतिम जो वर्ण होगा वो गुरु वर्ण होगा, ठीक है। तो इस सूत्र के माध्यम से अगर ये सूत्र हमें भलीभांति स्मरण हो तो इस सूत्र के माध्यम से ही हम जो आठों गण हैं उन आठों गणों को अत्यंत सहजतापूर्वक स्मरण कर सकते हैं। हमें किसी किताब को देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए अब हम देखते हैं जो इन्द्रवज्रा छन्द का जो लक्षण है उसमें जो कंडीशन बताया गया हुआ है कि जो कि जो इन्द्रवज्रा छन्द है उसमें दो तगण होने चाहिए, एक जगन होने चाहिए और दो गुरु वर्ण होने चाहिए। ये जो कंडीशन है वह स्वयं जो इन्द्रवज्रा छन्द का जो लक्षण है उसमें उसी प्रकार होता है कि नहीं। तो देखिए यह है गुरु वर्ण, ये भी है गुरु वर्ण, और ये लघु, ये गुरु, ये गुरु और ये लघु। उसके बाद क्या है? जगन, ये है ज भा न और ये गुरु, ये गुरु, ठीक है। ऐसे तीन तीन वर्ण करके हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। और ये गुरु वर्ण और ये भी गुरु वर्ण। तो तगड़ में क्या था? तगड़ में था ताराज, ताराज अर्थात गुरु गुरु लघु। देखिए गुरु गुरु लघु है, गुरु गुरु लघु है, उसके बाद क्या है, जगन होने चाहिए, जगन, ज भा न, ठीक है, लघु गुरु लघु, दे लघु गुरु लघु और अंतिम दो वर्ण जो है वो गुरु गुरु है, ठीक है। तो ये जो हमारा है स्यादिन्द्र वज्रा यदि तौ जगौ गह, स्यादिन्द्र वज्रा यदि तौ जगौ गह। अब जब मैं यह कहूँगा कि इन्द्रवज्रा छंद का जो लक्षण है स्यादिन्द्र वज्रा यदि तौ जगौ गह, इसमें जो तौ जगौ गह है वह दो तगण एक जगन और दो गुरु वर्ण, ये जब मैं कहूँगा तब मेरे इस कहने से ही आपके मस्तिष्क में, आपके विचार में, ठीक है, अपने आप स्वतः ही आ जाना चाहिए कि दो तगण वर्ण, एक जगन और दो गुरु वर्ण के संयोग से जो छंद बनते हैं वह इन्द्रवज्रा छंद के बनते हैं। क्योंकि जो लक्षण दिया गया है वह प्रतीक रूप में दिया गया है, सांकेतिक रूप में दिया गया है। तो अब मैं यह समझता हूँ कि इतनी व्याख्या करने से आपको इन्द्रवज्रा छंद का जो लक्षण है वह संपूर्ण रूप से आप समझ चुके हैं। तो आइए अब हम इन्द्रवज्रा छंद के उदाहरण के बारे में जानते हैं। तो आपके सामने जो मैंने उदाहरण प्रस्तुत किया है वह है अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक से। जैसा कि कहा भी गया है कि काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला, ठीक है, अर्थात काव्यों में नाटक रम्य है और उस नाटक में भी जो अभिज्ञान शाकुंतलम है वह रमणीय है। तो उस अभिज्ञान शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का जो अंतिम श्लोक है वह है इन्द्रवज्रा छंद में। तो उस छंद को हम कैसे गाते हैं तो देखिए, तो वह छंद है इंद्र अर्थो ही कन्या परकीय एव। तो इस छंद को हम गाते कैसे हैं तो सुनिए। अर्थो ही कन्या परकीय एव, तामद संप्रेषपति ग्रहीतु जातो ममायं विशदः प्रकामं प्रत्यर्पितन्नासैवान्तरात्मा प्रत्यर्पितन्यासैवान्तरात्मा। तो अब आइए इस जो उदाहरण है उस उदाहरण को देखते हैं, इन्द्रवज्रा छंद का जो लक्षण है उसके अकॉर्डिंग है कि नहीं। तो देखते हैं यहाँ पे जो है वह है अर्थ हो, इसमें है संयोग वर्ण, तो ये गुरु गुरु लघु गुरु गुरु लघु, ये गुरु वर्ण किया हुआ क्योंकि इसके सामने संयोग वर्ण है। उसके बाद लघु, हाँ गुरु, लघु और ये गुरु और ये गुरु, ये तो ये जो है ये गुरु में बनता है। और जो ये वह है, आपके मन में डाउट होगा कि ये तो वह तो अ है, ठीक है, तो आ तो लघु वर्ण है क्योंकि, और हमने पहले भी पढ़ा हुआ है कि जो पादांत में जो वर्ण होता है वो लघु होने पर भी गुरु मान लिया जाता है। तो आप देखते हैं इनको तीन तीन भाग में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो यह है तगण, ताराज, अर्थात ये तगण, ये भी तगण, ठीक है, ये जगण और अंतिम दो वर्ण गुरु होने चाहिए। जैसा कि हमने, ठीक है, इन्द्रवज्रा छन्द का जो लक्षण है उसमें जाना था कि इन्द्रवज्रा छन्द वहाँ होता है जहाँ दो तगण, एक जगण और अंतिम जो वर्ण है वो दो गुरु अक्षर होने चाहिए, तो वहाँ इन्द्रवज्रा छन्द होता है। तो यहाँ पर भी दो तगण, हाँ, एक जगण और दो गुरु वर्ण है। इस प्रकार ये जो अर्थो ही कन्या है यह इन्द्रवज्रा छन्द का एक उदाहरण है। ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने इन्द्रवज्रा छन्द के लक्षण, उदाहरण, हाँ, ठीक है, उसका गायन पद्धति, उसको गाते कैसे हैं, इस प्रकार की नानान विषयों को, हाँ, समझाते हुए हम इन्द्रवज्रा छन्द के बारे में संपूर्ण रूप से जान चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्प लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।